तो question number 106 already solve कर चुका है, आभी question number 107 तो first हम लोग question को लिखना है, 3 power minus 2 plus 5 power minus 1 power 0 इतना होगा, तो उसको हम लोग लिखना है तो in order to solve these problems, we have to know the formula हम लोग मालूम हो रहे, तो देखिए तो a power 0 को हम लोग 1 लिख सकता है a क्या है, a कुछ भी हो सकता है, it is an integer 0 हो सकता है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, कुछ भी हो सकता है पकर लिजे a क्या क्या है, well a is natural number natural number पकर लिए चूले इसका nature number पकर लेता है what is natural number, natural number आपका 1 हो सकता है कि वो कुछ भी जा सकता है तो a power 0 कितना हो, आप a से ब्रिकर लगाए, power में 0 लगाए, कुछ भी हो, क्या लिखना है, आपको 1 लेना है, power में 0, तो देखिए, इसका कुछ solution नहीं करना है, just देखिए, power में 0 है, तो हमनों का answer 1 होगा, since a power 0 is equal to 1, तो therefore, हमनों का answer कुछ सा होगा, this one, b, 1, यह हमनों का answer, तो इसको solve करने के लिए मैं पहले बता चुका हो, in order to understood, the concept of this 107, आपको exponents and power, exponents and power, यह chapter है, यह एक chapter का नाम है, यह class 1 में आपको मिलेगा, उसको में बाद में अलग वीडियो में आपको दिखा दूनगा, आप वहाँ से पढ़ लिजेगा, तो chapter में बढ़े इसका 12, जब तक आप यह class 8 का exponent and power यह chapter को आप नहीं परेगा, यह question को solve करने नहीं सखेगा,